गुरमीत का जो गेम प्लान था वो बहुत ही इंटेलिजेंट उस पर रखा गया था। वो वाकई एक ऐसा हीनियस क्रिमिनल आप कह लीजिए जिसका जो दिमाग बहुत शार्प काम करता था। उसमें एक लड़की आई, उसके साथ इसने बलात्कार किया, वो पहुंचती है और वो कांप रही है डर से, रो रही है, और जो सेवादार हैं, महिला सेवादार हैं जो इस काम में उसके कॉम्प्लिसिट थे, जो भेजते थे, वो हंस रहे हैं उसके ऊपर। दो हज़ार दो में एक ईमानदार जर्नलिस्ट मार दिया जाता है और सब जानते हैं, सिरसा में एक एक बच्चा जानता है कि ये हुआ है तो क्यों हुआ है। सीबीआई के पास में एक डायरी है जहां पे एक साफ साफ मेंशन है कि right from the top level to the bottom line हर आदमी का एक पैसा फिक्स था। तो सिरसा की पुलिस हेल्पलेस थी, या तो या तो वो ले ले पैसा उससे और या तो उसको वो ट्रांसफर करा देता था। अब आप ये सोचिए कि मुलिंजा नारायण जब उसको पहली बार इन्वेस्टिगेट करने के लिए दो हज़ार सात में क्वेश्चनिंग करने के लिए गया, तो जब सीबीआई डायरेक्टर के मुलिंजा नारायण को फोन आया तो उन्होंने उन्होंने उससे बोला कि बाबा ने सिर्फ पैंतालीस मिनट का समय दिया है तुमको।
तो आपकी किताब पढ़ के मुझे ये भी पता चला कि ये लंगर में, रोटियों में,
इफेक्ट रोटियों में जो, हाँ रोटियों में वो, वो उसका तो उसको फंकी बोलते हैं पंजाब में, आपने सुना होगा, जो रेसिड्यू होता है ओपीएम का, वो मिक्स करा करके आप एक रोटी खा लीजिए, पूरे दिन आप ट्रांस पे रहेंगे। आप आप जो मतलब आप जो कहेगा वो करेंगे आप। पंद्रह पंद्रह घंटे लोग काम करते थे फार्म पे। काफ़ी जब लंबी बातचीत हो गई तो उसने कहा कि आप कहीं रिकॉर्ड तो नहीं कर रहे हैं? तो उसने प्लानिंग तो देखा, मैंने कहा चेक कर लो। उसने कहा नहीं रख दीजिए वापस।
उसी में कैमरा रखा है।
उसने कहा नहीं रख दीजिए वापस।
नमस्ते, मेरा नाम सौरभ है, आप दी लल्लनटॉप डॉट कॉम देख रहे हैं। आप में से कई प्यारे मित्र दर्शक बार बार मुझे डांट रहे थे, ठीक डांट रहे थे, क्योंकि कई हफ्तों से किताब पर बात नहीं हुई थी। वही राजनीति ऐसी चीज़ है, अपनी तमाम गंदगी और उन सब के अलावा ज़रूरी प्रोसेस के चलते डिस्कोर्स में आ जाती है, पर गलती के लिए माफ़ कर दीजिए। और अच्छी चीज़ ये है कि किताब और राइटर वापस आ गए हैं लल्लनटॉप के मंच पर। ये Anurag Tripathi हैं, हम पेशा हैं, जर्नलिस्ट हैं, अब राइटर भी हो गए हैं।
Thank you.
Journalism वाली राइटिंग को लोग राइटिंग में काउंट नहीं करते।
नहीं करते हैं एक्चुअली।
अनुराग ने एक किताब लिखी जो कि ज़रूरी है। किताब है Dera Sacha Sauda and Gurmeet Ram Rahim a decade long investigation. Penguin ने इस किताब को छापा है। दो सौ निन्यानवे रुपये कीमत है इसकी। पेपर बैग की मेरे ख्याल से किंडल पे और सस्ती होगी, किंडल पे।
किंडल पे सस्ती है, अमेजोन पे भी काफ़ी।
अच्छा, आ, ये किताब मैंने पढ़ ली है। जैसा कि हमेशा होता है, मैं बिना किताब पढ़े इंटरव्यू कर नहीं पाता हूँ, करता नहीं हूँ। और हमें लग रहा था कि हम तो रात दिन फॉलो कर रहे हैं gurmeet ram rahim के केस को, जब उनको पच्चीस अगस्त को दोषी करार दिया गया दो हज़ार सत्रह में, और उसके बाद टीवी पे बहुत सारी चीज़ें आ रही थीं, गुफा कैसी और डेरा कैसा और कैसे लड़कियां नहाती थीं, वो कैसे अय्याशियां करता था। और ऐसा लगा कि पूरा ध्यान जो है वो gurmeet ram rahim के जो सेक्सुअल प्लेजर्स हैं उनके इर्द गिर्द है, जबकि ये ध्यान भटकने जैसा था अनुराग, मुझे ऐसा लगा, क्योंकि असल खेल ये है कि एक तेईस साल का लड़का सेक्ट का हेड बनता है, किन परिस्थितियों में बनता है।
राइट, वेरी ट्रू।
जब वो बनता है तब आपकी किताब से मुझे पता चला कि पाँच एकड़ ज़मीन थी, अब सात सौ एकड़ है, उसमें कई बेनामी है।
पाँच एकड़ ज़मीन, सात सौ एकड़, राइट।
संपत्ति बढ़ती है, फॉलोइंग बढ़ती है, पॉलिटिकल क्लाउड बढ़ता है। मैंने दो हज़ार बारह के चुनाव में, मैं तो पंजाब में था, लुधियाना में, इसके उसको देखा कि सारे पत्रकार, सारे नेता वेट कर रहे हैं कि पॉलिटिकल अफेयर्स कमेटी किसके नाम का फरमान जारी करती है, और बाकायदा डिटेल्ड स्टोरी होती थी कि कैसे मैसेज कन्वे होता है।
राइट, वो किसके नाम का फरमान जारी करेगी। That's true. Right right
तो वो कोडिंग, वो उनकी तावीज़, वो एक लिखा हुआ, उसके पीछे की नंबरिंग और कैसे कैसे भेजा जाता था।
right right
तो ये दो एस्पेक्ट हैं।
right.
इसके अलावा जो चीज़ें हमें पता चली कि कैसे इसने आत्मघाती दस्ते तैयार किए, अम्बाला की पेशी में वो अपने आप को गोली मार लेते थे और डॉक्टर भी अवाक रहते थे कि इसकी अंडकोश नहीं है, कैस्ट्रेशन हो रखा है।
आत्मनिर्भर दस्ते तैयार किए। राइट, क्वेश्चन इसका।
और सबसे अहम चीज़ कि कैसे ये साध्वियों का यौन शोषण करता था, ब्रेन वॉश कैसे करता था उनके परिवार वालों का, वो पूरा नेक्सस कैसे बिल्ड हुआ, और जो लोग इसके खिलाफ जाते थे उनको कैसे सिस्टमेटिक ढंग से टॉर्चर करता था।
राइट, राइट, तरीके से एलिमिनेट करता है, एलिमिनेट, हाँ, राइट।
हमारी आपकी तरह ही एक जर्नलिस्ट, कमाल के जर्नलिस्ट, देश में ऐसे ही जर्नलिस्ट होने चाहिए, छत्रपति जिनका कत्ल कथित तौर पे ये जोड़ना पड़ेगा क्योंकि अभी हाँ कोर्ट का वर्डिक्ट नहीं आया,
छत्रपति जी कथित तौर पे उसका भी फैसला आने वाला है और जो एविडेंसेस हैं उसमें लगता है कि काफ़ी स्ट्रॉन्ग एविडेंसेस हैं, न्याय होगा उसमें।
न्याय होगा अंशुल के साथ, उनके बेटे के साथ।
जी जी,
तो इस किताब को पढ़ के मुझे बहुत सारी जानकारियां मिली जो टीवी पर दिखा उस दौर में, अखबारों में या मैगजीन्स में छपा, उससे कहीं ज़्यादा। और एक इस किताब की कमियां तो हैं जिनके बारे में मैंने बता दिया राइटर साहब को। अच्छी बात यह है कि जो लोग भुक्तभोगी थे, चाहे वो ऐसे साधु हों जिनको प्रलोभन या दरेरा दे के नपुंसक बनाया गया, ऐसी साध्वी हों जिन्होंने सीबीआई के सामने बयान दिया, एक सौ चौंसठ का बयान दिया जिसके आधार पर gurmeet ram rahim को सज़ा हुई, उन सबसे विस्तार से अनुराग ने बात की है और उस मना स्थिति को समझने की कोशिश की है जिसके तहत लोग जुड़ते हैं, उनका शोषण होता है, कैसे बाहर आते हैं और बाहर आने के बाद वो किन तकलीफों से दो चार होते हैं।
एक सौ चौंसठ बयान दिया उन्होंने
अगले तीस चालीस पचास मिनट में राम जाने कितनी देर ये बातचीत खिंचेगी, हम इन सब पहलुओं पर एक एक करके बात करेंगे। आ, आपने एक स्टिंग ऑपरेशन किया था, आपने बहुत विस्तार से लिखा है ऑपरेशन झूठा सौदा के बारे में।
जी, झूठा सौदा जी,
आपने उन डरों और तैयारियों के बारे में भी लिखा है जो स्टिंग ऑपरेशन करने वालों को करनी पड़ती हैं।
राइट
आप चंडीगढ़ के एक होटल में थे और आप भागने के रास्ते भी तलाश रहे थे और आप बात कर रहे थे खट्टा सिंह से।
जी, रास्ते हम लोग तलाश रहे थे जी, खट्टा सिंह से।
कौन था खट्टा सिंह और क्यों जरूरी था उसका स्टिंग करना?
देखिए, सबसे आ, हमने जब इस इन्वेस्टिगेशन को शुरू किया, जैसा कि डिटेल्ड मैंने इसमें लिखा हुआ है, तो उसमें जिन लोगों से हमारी बात हुई, जो सर्वाइवर्स थे, rape सर्वाइवर्स थे, जाहिर सी बात थी हम उनको आउट इन ओपन नहीं ला सकते थे और उनका हम ट्रस्ट उसको हम ब्रीच नहीं कर सकते थे, क्योंकि वो उनकी जो स्थिति थी, जो उनके ऊपर थ्रेट था, वो बहुत हाई था, स्टेक क्लेम थे।
जी बिल्कुल।
दूसरी चीज़ सी बी आई ऑलरेडी उनको परस्यू कर रही थी और अगर वो उनकी चीज़ें बाहर आती तो वैसे भी उनको सोशल सिस्टम से बिल्कुल बाहर करके रखा गया होता, तो हम उनके लिए परेशानी का सबब नहीं बनना चाहते थे। और सौरभ, अगर आपको याद होगा कि एक ज़माने में जब स्टिंग के बारे में हम लोग बात करते थे तो कहते थे कि स्टिंग जो ऑपरेशन होता है ये बहुत सैक्रोसैंक्ट होता है, मतलब ये इसको ये this is a last resort actually, this is not the first and this thing की हाँ, and this is this is last resort actually.
ऑन रिकॉर्ड आना नहीं चाह रहा, डरा हुआ है।
मतलब आपके और भी तरीके हैं जहाँ से आप खबर आपको निकाल सकते हैं। तो सारी जानकारी होने के बावजूद भी हम उसको पूरे इस ऑपरेशन को एक ऐसी चीज़ पे हिंज करना चाहते थे, उसको बेस करना चाहते थे उस आदमी का, क्योंकि हमारे पास में ये एलिगेशंस थे, वो कभी भी आकर के ये चीज़ कह सकता था कि भाई हमारे पास एलिगेशन है, उसकी जांच चल रही है। हम एक ऐसे आदमी को ढूंढ रहे थे जो उस समय जब ये सब चीज़ें हो रही हों इस प्रोसेस के दौरान में, वो उसके साथ सुबह शाम घूमता हो, उसी गुफा में वो उसके साथ बैठता हो, जब वो एलिजेडली छत्रपति का जो है मर्डर का आदेश दे रहा है तो वो एक कोई आदमी जिसके सामने ये पूरी कॉन्स्पिरेसी हाँ हैच के दी जा रही हो।
चश्मदीद गवाह
तो उस दौरान हम लोग एक सी बी आई ऑफिसर थे, उनसे मुलाकात हुई, जो वो भी बहुत रिलेंटलेसली लगे थे, पॉलिटिकल प्रेशर उनके पास बहुत हाई था।
मिस्टर नारायण,
आ, ये एक थे, वो उनका नाम मैं डिस्क्राइब कर सकता हूँ मैं, क्योंकि अभी भी हैं सर्विस में वो एक्चुअली।
उनका नाम नहीं ले सकता। अच्छा,
नारायण साहब तो उसको हेड कर रहे थे पूरा। तो उन्होंने कहा कि यार हम लोग को एक कॉल आई है, एक ड्राइवर है जो गुरमीत के साथ काफ़ी लंबे समय से है और उसको ट्रेस करने की कोशिश कर रहे हैं, बस इतना क्लू उन्होंने दिया। तो मुझे लगा कि before before C B I reaches him why should not I, क्योंकि मेरा देखिए दो रीज़न थे इसके। पहला सबसे इंपॉर्टेंट रीज़न ये था कि इतना सब कुछ होने के बाद में भी कहीं एक डिस्ट्रेस था कि कहीं सी बी आई के ऊपर जिस तरह का पॉलिटिकल प्रेशर हो रहा है, अगर वो खट्टा सिंह को पा भी जाते हैं तो क्या वो चीज़ सामने आएगी या या वो वहीं पे अपने आप में ड्राइवर था और बहुत लंबे समय तक साथ रहा।
खट्टा सिंह gurmeet ram rahim का ड्राइवर था लंबे समय तक,
दूसरा हम चाहते थे कि अगर एक बार ये मीडिया में उसका बयान आ गया या उसका स्टिंग आ गया या उसका स्टेटमेंट आ गया तो it will be a kind of pressure on C B I to not deny it actually, evidence evidence के तौर पर प्रोड्यूस किया जा सकता है।
और एक evidence के तौर पर produce किया जा सकता है।
तो खट्टा सिंह ने हम लोग को ये मान के चलिए कि बहुत दौड़ाया, मतलब उसने हम लोग को पंजाब और हरियाणा में काफ़ी टहला दिया, जो हम लोग को अर्स्टवाइल हम लोग को नहीं मालूम था।
हाँ, आपने लिखा भी है विस्तार से।
और उसका एक रीज़न ये भी था, देखिए सौरभ, क्या होता है ना कि आदमी उस समय ट्रस्ट नहीं कर रहा था दूसरे पे, क्योंकि पंजाब में जो खासतौर से सिरसा हरियाणा में जो जिस तरह से मीडिया बिहेव कर रहा था या जिस तरह से नेशनल मीडिया ने और बिल्कुल एकदम उसके ऊपर चादर डाल के रखी हुई थी दो हज़ार दो के बाद में, तो ये लोग अप्रोच करते थे।
हाँ,
जब वो पहला लीड भी मुझे मिली तो उसने कहा कि वो कई लोगों के पास में गए but they don't want to pursue it, क्योंकि उनको लगता था यार इतना बड़ा इसकी इसकी इंटेंसिटी या क्वांटम इतना बड़ा नहीं है और छोटा मोटा मामला।
लाखों फॉलोअर्स हैं और छोटा मोटा कोई मामला होगा ऐसा सोच के।
हाँ, तो वो अप्रोच करने के बाद उनको एक मीडिया से एक डिस्ट्रेस लेवल आ चुका था, तो वो हम लोग को ट्राई एंड टेस्ट करना चाहते कि कितने सीरियस हैं हम इस चीज़ को लेकर के।
और कहीं हमसे वो इन्फॉर्मेशन लेकर के कहीं उसको और ट्रेड ऑफ ना कर दें, या maybe we can be a part of the same Dera.
Gurmeet के ही भेजे हुए गुर्गे हैं जो
हाँ, तो उन्होंने दौड़ाया बहुत हमें, और चंडीगढ़ में finally we were able to
sector पैंतीस।
में। और एक बड़ा इंपॉर्टेंट इंसिडेंट है, बड़ा रोचक है, बताऊंगा आपको कि क्योंकि ये पहला ऑपरेशन था मेरे लिए, तहलका में मैंने रिसेंटली ज्वाइन किया था। तो हम लोग की डायरी में एक ऐसे कैमरा लगा हुआ था, एक डायरी होती थी प्लानर टाइप की, उसमें कैमरा लगा हुआ था, अंदर रिकॉर्डर होता था और पिन होल camera.
ये हम अब से ग्यारह बरस पहले की बात कर रहे हैं। तब gurmeet ram rahim का बहुत जिक्र नहीं होता था। वो खबरों में आए थे तो इस वजह से आए थे क्योंकि उन्होंने सिखों के दसवें गुरु गुरु गोविंद सिंह की तरह बाना धारण कर लिया था और उसके बाद विवाद हुआ था।
Right right
उसके पहले तो कोई ज़्यादा ध्यान नहीं देता था और उसके बाद भी नेशनल मीडिया में जब वो एम एस जी और वो सब बनाने लगे उसके बाद ज़्यादा आए।
right right.
तो उस दौर में तहकीकात करना, उन पर जो इल्ज़ाम लग रहे हैं उन पर बात करना ये ज़रूरी था और अनुराग उस टीम का हिस्सा थे जो ये काम कर रही थी। जी,
तो उसमें कैमरा था और उसके बड़े फ्लॉज ही होते थे कि बहुत जल्दी गर्म हो जाता था और बैटरी उसकी डाई ऑफ कर जाती थी। तो एक आध बार क्योंकि मैं और एतमाद थे तो हम लोग रैंडमली एक किसी कैमरे को जाकर के वॉशरूम में जाके चेक कर लेते, यार चल रहा है कि नहीं चल रहा, ठीक है ओके। प्लानर रखा था, उसने एकदम से काफ़ी लंबी बातचीत हो गई, तो उसने कहा कि आप कहीं रिकॉर्ड तो नहीं कर रहे हैं? तो उसने प्लानर की तरफ देखा, हमने कहा चेक कर लो। उसने कहा नहीं रख दीजिए वापस।
उसी में कैमरा रखा है,
<laughs> उसने कहा नहीं रख दीजिए वापस। सो this was one, कहते हैं ना कि स्पर ऑफ the moment पे आप एक उसी समय डिसाइड करते हो कि कैसे एक ह्यूमन बिहेवियर को किस तरह से काउंटर करना है आपको, मतलब।
ब्लफ।
तो that worked for us, fortunately हमारे लिए उसने नहीं देखा, तो that went how how it went.
और जब ये खट्टा सिंह का बयान और पूरी आपकी तहकीकात सब मैगजीन में छपी, उसके बाद डेरा की तरफ से क्या रिएक्शन थी? कोई थ्रेट कुछ?
नहीं, बहुत बहुत वो तो बहुत परेशान किया उन लोगों ने हम लोगों को। और आपको याद होगा कि ये ऑपरेशन था इंडिया टीवी पे चला था, ये राजा शर्मा ने शो किया था इस पर, और वहाँ पे हम लोग का दो ही बार एक बार नाम लिया गया था, but that was sufficient for that people to realise कि तहलका के कौन लोग हैं। फाइंडिंग तहलका ऑफिस हाँ वाज not so difficult.
अच्छा, उन्होंने फिर वो, हाँ,
और दो चार दिन पंजाब में काफ़ी पोस्टर बनने लगे, इंडिया टीवी जिंदाबाद, ये जिंदाबाद करके बड़ा तारीफ हुई। उसके बाद जब मामला हो गया तो उसको they started finding numbers. हम लैंडलाइन पे ऑफिस के फ़ोन करते थे, गंदी मतलब जो भी मतलब whatever choices abuses they can use, वो तो खैर उसकी प्रॉब्लम नहीं थी। लेकिन आदित्य इंसान जो जो अभी फरार है, जिसको पुलिस ढूंढ रही है, हाँ, उसने नेशनल मीडिया पे ये कह दिया था कि हम जानते हैं वो कौन है और हम उनको पता उनका पता कर लेंगे।
प्रवक्ता था जो उनका, हाँ,
उसके बाद में ये हमारे लिए स्थिति हो गई थी कि अब हमें मकान इमीडिएटली चेंज करना है, तो we have change the flat. फिर हमें पता लगा कि कुछ और चीज़ें थ्रेट आ रही हैं। Then हम लोग को लोकल इंटेलिजेंस से तो इनपुट मिल ही जाता था कि भाई क्या है क्या नहीं है। तो उस दौरान क्या हुआ कि दो चार पाँच छः महीने, उसी समय मेरी डॉटर पैदा हुई, तो वो that was very traumatic actually, कि आपको लेकर के घूमना, फिर मकान चेंज करना, फिर करना। सो उस समय था, और अभी किताब होने के बाद में the kind of language they are using on social media, tweet पे जो तरह की गालियाँ और जिस तरह से आपके पूरे खानदान को ट्रेस किया जाता है वो अपने आप में है।
अच्छा,
लेकिन बहुत आप मतलब
अभी भी गाली गलौज कर रहे हैं। मतलब जैसे वो एक पूज्य बापू निर्दोष है, ब्रिगेड है आसाराम की, वैसे gurmeet ram rahim की ब्रिगेड भी मानती है कि इन्होंने कुछ नहीं किया, किसी साधु को बधिया नहीं करवाया, किसी लड़की का rape नहीं किया, किसी का कत्ल नहीं किया, कोई हथियार नहीं, जमीनों पर कब्जा नहीं, कुछ भी नहीं।
जी जी हाँ बिल्कुल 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 आ, कुछ नहीं किया उन्होंने, हाँ कुछ भी नहीं, कुछ भी नहीं, कुछ भी नहीं, they blindly follow them.
Great. अब एक तो आपने ये ब्रेक थ्रू के प्रोसेस के बारे में बताया। अब मैं gurmeet ram rahim का जो ब्रेक थ्रू मोमेंट था, जब उसका जो बचपन का यार है गुरसर मोडिया का, जो बाद में मतलब चाचा का कत्ल हुआ गुरजंट सिंह राजस्थानी के, जिसने कत्ल किया गुरजंट सिंह ने उसको मारा, जेल गया, जेल में खालिस्तानी आतंकवादियों से मिला और खुद भी वो आतंकवादी बन गया।
Right right
उसने गुरमीत की मदद की।
राइट,
तो जब ये सेना ने बाद में सर्च ऑपरेशन, दे दीजिए पानी, कोई बात नहीं है, बहुत स्वाभाविक चीज़ है कि आदमी बोल देगा तो प्यास लगेगी, ये लल्लन टॉप है, अलग से कट नहीं करना है।
thank you.
तो आ, बहुत सारी जगह ये आया कि गुरजंट ने जो gurmeet ram rahim के पहले डेरा सच्चा सौदा चलाते थे शाह सतनाम, उनकी कनपट्टी पे बंदूक रख के gurmeet ram rahim को आ, वारिस घोषित करवाया।
Satnam रख करके,
और एक जो आपकी किताब में इंटरेस्टिंग चीज़ है कि इकतीस अगस्त उन्नीस सौ इक्यानवे से लेकर अगले तीन बरस तक इकतीस अगस्त के दिन सन्नाटा रहता था, मौन रहता था,
राइट। देखिए क्या है सौरभ, उसकी वो जो भी था गुरमीत का जो गेम प्लान था वो बहुत ही इंटेलिजेंट उस पर रखा गया था। मतलब he was, आप यूँ नहीं कह सकते कि वो बस ब्लिंग गुरु था, वो वो वाकई एक ऐसा हीनियस क्रिमिनल आप कह लीजिए जिसका जो दिमाग बहुत शार्प काम करता था, उस कोल्ड ब्लडेड तरीके से।
बहुत कोल्ड ब्लडेड ढंग से।
अब वो जानता था कि वो एक वहाँ क्या करता था, वहाँ पे वो ट्रक चलाता था या कुछ डेरे के काम करता था। गुरजंट सिंह राजस्थानी ने पूरे हथियार सप्लाई किए। गुरजंट सिंह राजस्थानी का इंटरेस्ट ये था कि भाई ये इतनी बड़ी ज़मीन है, इतनी यहाँ पे इतने फॉलोअर्स हैं, यहाँ we can have, हम अपने बंकर बना देंगे, सामान छुपा देंगे, पैसा छुपा देंगे, we can any time.
Punjab में उस टाइम मिलिटेंसी थी काफ़ी,
Militancy थी, मतलब it was like almost dying, but at least वो कभी कभी बीच में फ्लेयर अप कर जाती थी। बाद में उनका तो उसका जो बाद में तुमने पढ़ा ही होगा कि मोहाली में उसका जो है इनकाउंटर हुआ गुरजंट सिंह राजस्थानी का, तो हाँ फेज सेवन में।
फेज सेवन में।
तो आ, ये क्या करता इसको, इसके पास ना इसके पास बोलने का तरीका था, ना शाह सतनाम की तरह इसकी इसकी नॉलेज थी उस सब्जेक्ट के बारे में, ना ही वो सोशल सिस्टम को उस तरह से समझ रहा था। तो ये क्या करता था, ये जानता था कि किस तरह से इस, ये किया जाए कि डेरा जो है इंटैक्ट रहे और ये हो जाए। तो उसने कहा कि मैं उसमें हूँ, मैं शोक में हूँ। और वो उसने कहता था कि दस पाँच इन्फ्लुएंशियल लोगों को जो बिल्कुल करीब थे उनसे कहता था आप लोग खड़े हो जाइए, बताइए आपका क्या अनुभव रहा।
तो वो लोग अपना खड़े हो जाते, गुरमीत बोलता था, वो इसमें से एक आदमी खड़ा होकर के बोलता था, तो वो सब चीज़ों को उनको सुनता था।
गुरमीत बोलता था उनसे,
फिर उसने उनका क्या किया, सार बना करके उसने अपना उसको जो अपना भाषण था उसका हिस्सा बना लिया उसने, और उन लोगों को आइडेंटिफाई कर लिया कि ये इन्फ्लुएंशियल लोग हैं, अगर इनको हम अपने तरीके से पाले में रखेंगे तो हमें कोई आने वाले समय में दिक्कत नहीं होगी।
अपने पाले में रखेंगे।
और संगत में भी जब जाता था तो इन लोगों को लेकर के जाता था, भाई आप तुम खड़े होकर बताओ बाबा ने तुम्हारे साथ में क्या किया। शाह सतनाम के समय ऐसा कभी कुछ नहीं होता। शाह सतनाम के समय में जो शाह सतनाम के फॉलोअर हैं, आप कभी उनसे मिले, उनसे बात करें तो वो बहुत ही एक नेचुरल प्रोसेस जो होती है उसमें रिलीजन को लेकर के कोई बातचीत नहीं होती थी कि आप फलाना धर्म अडॉप्ट करें या डोनेट करें या करें। एक सोशल जो जो कहते हैं कि जो सिस्टम से आउट कर दिए गए थे, जब हर जगह भी पंजाब में भी इशू है, आप जानते हैं कि जो अपर कास्ट डोमिनेंस है गुरुद्वारों में, वहाँ पे अभी भी इन लोगों को उसके से, तो वो शाह सतनाम ने कोशिश ये करी कि इनको जो है एक डिग्निटी वापस दिलाई जाए, ज़मीन दी जाए इन लोगों को, अपनी खेती करें, जो दूसरे मजदूरों तरह काम करें, अपना अनाज उगाएं, सेल्फ सफिशिएंट बनाने की कोशिश करी, आन सम्मान से रहें।
जी बिल्कुल, आत्मसम्मान से रहें। और हाँ मतलब
और इसने मतलब उस इसने क्या किया, इसने कहा कि जब इतना सब चीज़ें हो ही रही हैं तो कॉर्पोरेट सेक्टर को अंदर लेकर के आओ, ऐसे लोग जो अमीर लोग हैं उनको लेकर के आओ। उनसे कहा कि भाई तुम्हारा धन दस लाख रुपए दे दो, तुम्हें बीस लाख कर देंगे हम। और जो शाह सतनाम के फॉलोअर थे वो भी काफ़ी कुछ कुछ उसमें से थे जो बिजनेसमैन थे, तो उन्होंने पैसा पहले नहीं लगाया था, लेकिन उनसे उन्होंने कहा कि चलो इसको बढ़ाते हैं, एक्सपेंड करते हैं, अब तुम यहीं पे फैक्ट्री खोलो, अब तुम यहीं पे चीज़ें करो।
जैसे विश्वास गुप्ता के फादर ने अपनी ज़मीन घरौंदा की सारी बेच दी और उसके बाद यहाँ निवेश किया।
राइट, सारी भेज दी। राइट
अच्छा, जैसे मैं ये जानना चाह रहा था अनुराग कि जब गिरफ्तारी के बाद डेरा प्रीमाइस की जांच वगैरह हुई तो उसमें भी ए के फोर्टी सेवन एक निकली है ना, क्या लोकल इंटेलिजेंस, आर्मी, किसी को कुछ मतलब सो रहे थे क्या, बहुत ही सख्त लहजे में कहें तो?
जी। देखिए, जहाँ तक लोकल इंटेलिजेंस की बात है और जहाँ तक पुलिस की बात है, डेरे के अलग अलग काम के लिए प्रबंधक बनाए जाते थे कि मतलब आपको ये डिपार्टमेंट हैंडल करना है, आपको पुलिस हैंडल करनी है, आपको पॉलिटिशियन हैंडल करना है। तो जब वहाँ पे एक वहाँ पे एक डायरी बाकायदा मेंटेन करी जाती थी जो सी बी आई के पास है, जो आज मतलब मेरी जानकारी के हिसाब से सी बी आई के पास में एक डायरी है जहाँ पे एक साफ साफ मेंशन है कि right from the top level to the bottom line हर आदमी का एक पैसा फिक्स था। तो सिरसा की पुलिस हेल्पलेस थी, या तो या तो वो ले ले पैसा उससे और या तो उसको वो ट्रांसफर करा देता था, क्योंकि पॉलिटिकली इन्फ्लुएंस था। तो जो कुछ जो फंस गए वो फंस गए, उनका उनका कहते थे चुपचाप भाई लेते रहो। एवरीबडी न्यू। देखिए जिस तरह से छत्रपति ने इन्वेस्टिगेशन किया टू थाउजेंड टीम में, उसके बाद में कुछ लोकल जर्नलिस्टों ने कोशिश करी, सिरसा में it was a known fact कि कुछ अंदर ऐसा चल रहा है, लेकिन पुलिस बहुत ज़्यादा उसके सामने एकदम एकदम बहुत बौनी थी। उसका फैक्टर ये था कि आधे तो रोल्स पे थे उसके और आधे डर से, क्योंकि इतनी इतने फॉलोवर्स थे कि आप पहुंचे। अब आप ये सोचिए कि मुलिंजा नारायण जब उसको पहली बार इन्वेस्टिगेट करने के लिए टू थाउजेंड सेवन में क्वेश्चनिंग करने के लिए गया, तो जब सी बी आई डायरेक्टर का मुलिंजा नारायण को फोन आया तो उन्होंने उन्होंने उससे बोला कि बाबा ने सिर्फ पैंतालीस मिनट का समय दिया है तुमको, तो मुरलीधर नारायण ने कहा कि मैं इस समय बैठा हूँ अपने हेडक्वार्टर्स में, जो पहला हेडक्वार्टर हुआ करता था वहाँ बैठा हूँ, और वहाँ से चंडीगढ़ में मैं बैठा हूँ, मैं अभी सिरसा पहुँचने ही में मुझे इतना समय लग जाएगा। तो बोला नहीं, वो कह रहा है कि बस पैंतालीस मिनट के अंदर करना हो तो करो, नहीं तो हम नहीं मिलेंगे। अब वो मुरलीधर नारायण जैसे जो करेजियस और डेयर डेविल होते हैं, उन्होंने कहा ठीक है मुझे पहुंचने दो। उन्होंने टीम लेकर के पहुंच गया वहाँ, वो पहुंच गया सॉरी वहाँ पे, और उन्होंने कहा कि अपनी टीम को इंस्ट्रक्ट कर दिया कि ये फोर्टी फाइव मिनट्स के लिए बोले, कहते टाइम खत्म, तुमसे कोई मतलब नहीं, कीप ऑन क्वेश्चनिंग हिम। तो जब मुरलीधर नारायण जब एक्सपीरियंस बताती है, जब ये प्रेशर में आता था तो ये एक बहुत डरपोक किस्म का इंसान था। तो जब उस जब मुरलीधर नारायण ने और उनकी टीम ने इनसे क्वेश्चन करना शुरू किया तो ये खड़ा हो गया हाथ जोड़ करके। मुरलीधर नारायण ने बाकायदा चार घंटे, चार साढ़े चार घंटे जो मुझे जानकारी है, इसको इंट्रोगेट किया
इसी के डेरे में।
इसी के डेरे में। बट वो करेज यूँ था क्योंकि he was Muralidhar Narayan, समझ आप समझ रखिए, मतलब उनको था कि मुझे करना है यार, I want to expose him.
Muralidhar Narayan C B I के वो अफसर हैं जिन्होंने पूरी जांच को दिशा दी और सब कुछ किया।
राइट
एक बड़ी दिलचस्प चीज़ है इसमें, दो बार प्रधानमंत्रियों का जिक्र आया है। एक बार अटल बिहारी वाजपेयी का जिक्र आया क्योंकि उन्हीं के दौर में rape की पीड़ित साध्वी ने पहली चिट्ठी लिखी थी, जिसका संज्ञान पी एम ओ ने नहीं लिया, जिसका संज्ञान पंजाब हाई कोर्ट ने लिया था, जिस पे पहला मामला दर्ज हुआ था, जांच शुरू हुई थी। दूसरी बार मनमोहन सिंह का जिक्र आता है कि कांग्रेस के कई सांसदों का दबाव और लोगों का दबाव, इसके बावजूद जब मनमोहन सिंह के सामने सी बी आई के डायरेक्टर विजय शंकर एविडेंस पेश करते हैं कि सर इसके खिलाफ ये ये मामले, आप साध्वियों के बयान देखिए जो एक सौ चौंसठ में हुए हैं, और उसके बाद मनमोहन सिंह जो बैकिंग देते हैं वो बहुत ज़रूरी थी।
right right वो बहुत फिनोमिनल थी एक्चुअली उस समय। आप देखिए, पॉलिटिकल एज अ जर्नलिस्ट भी हम लोग पॉलिटिकली इंक्लाइन नहीं हो सकते हैं, जो सही है वही चीज़ बोलनी चाहिए, वही तरीका वही सिखाया जाता है। तो अगर आप उस सिचुएशन को इवैल्यूएट करें तो हमने इस किताब में ये भी लिखा कि तीन कांग्रेस के सांसद जो इन्फ्लुएंशियल थे अपनी अपनी पॉकेट्स में, उन्होंने पूरी तरीके, और जिनका सोनिया गांधी के यहाँ जाना, दस जनपद जाना बहुत बहुत आम था, तो उस उस समय अगर आप अपने सी बी आई डायरेक्टर को बुलाते हैं, आप बुलाते हैं उसको विजय शंकर को, उनसे कहते हैं कि as a prime minister I am backing you,
बिल्कुल बिल्कुल, means a lot.
तो पूरी फोर्स को वो that was that was the point कि उसके बाद मुरलीधर नारायण के पास जब मैसेज गया तो उन्होंने मतलब पूरा किस तरह से दोनों साथियों को आप मतलब किया है, उनका स्टेटमेंट रिकॉर्ड किए हैं, रात में ग्यारह बजे बैक डोर से ला करके सी बी आई गेट से वीडियो रिकॉर्डिंग करा करके, मतलब
हाँ, वो बड़ा अनुराग, आ, हमें आपको ऐसे समझ में नहीं आएगा, सी बी आई को बहुत मेहनत करनी पड़ी इस केस में उन साध्वियों को खोजने के लिए जो इसकी विक्टिम थी gurmeet ram rahim के सेक्सुअल एक्सप्लॉयटेशन की। फिर किसी की शादी हो गई, कोई परिवार के डर में जी रही, किसी के भाई का कत्ल कर दिया गया, तो उनको कन्विंस करना।
भाई के कत्ल हो गए।
और तीसरी दिक्कत थी कि जब उनके बयान होने तो उनको उनके घरों से ले जाना। आपको लगा सी बी आई क्या घर से ले गई, लेकिन gurmeet ram rahim के डेरे के सपोर्टर्स रात दिन वहां बैठे रहते थे, ले नहीं जाने देते थे।
ये बहुत ही ये बहुत ही मतलब इतना इतना मतलब इसको कहते हैं ना कि this is unheard of. आप सोचिए कि हाँ, वो क्या करते थे, वो पूरे पूरे गांव में आके पूरा मतलब वो कहते थे संगत लगा दी उसने वहां पे।
मतलब बनाना रिपब्लिक टाइप का साउंड कर रहा है।
संगत लगाने का मतलब है कि they are observing, तो पूरे घर के सामने उसमें कोई, क्योंकि लॉ एंड ऑर्डर की सिचुएशन तो जो अधिकारी थे वो उनके या तो डर में थे या तो उनके रोल्स पे थे, तो उनका कुछ करना नहीं था। क्यों इसलिए आपने देखा होगा कि कुछ एक पुलिस ऑफिसर को छोड़ करके लोकल पुलिस से सीबीआई को कोई भी हेल्प नहीं मिली, and that is on record actually, कि वहाँ पे उनको बड़ी दिक्कत होती थी क्योंकि ये फाइलें हटा दी गई, कई चीज़ें हटा दी गई। जो लोकल पुलिस के पास था उसके पास से बहुत ज़्यादा इन्फॉर्मेशन पास नहीं हुई और बहुत ज़्यादा सपोर्ट नहीं मिला सीबीआई टीम को। अब आप ये सोचिए कि चौबीस घंटे ट्वेंटी फोर इंटू सेवन हमारे घर के सामने एक हज़ार आदमी है और सीबीआई के छः ऑफिसर हैं, तो एक, ऐसा लगता है कि जैसे किसी मूवी में सीन। अब वो बैठे हैं, कैसे निकलेंगे वो? निकलने तो उनका मूवमेंट ट्रेस हो रहा है और बिल्कुल दे, दे, आपने देखा होगा किस तरह से वायलेंट हो गए थे। इतनी जो, जो इतना वायलेंट हो, हो सकता है उसके लिए ये फर्क नहीं पड़ता कि वो सीबीआई का ऑफिसर है, आप हैं, हम हैं या कोई और है। उसको एक टास्क दिया गया, वो टास्क पूरा करता, और वो उनको ले जाने के लिए सीबीआई पूरी फोर्स नहीं बुला सकती थी वहां पे कि
ट्रू ट्रू। अनुराग, मेरा अगला सवाल ये है कि बहुत ही बुनियादी सवाल, gurmeet ram rahim इतना बड़ा कैसे बन गया? मतलब जब उसने डेरा संभाला तब डेरा छोटा था, आर्थिक संसाधन थे लेकिन इतना नहीं था, लेकिन तब से दो हज़ार सत्रह तक पॉलिटिकल क्लाउट और फाइनेंशियल जो उसने गेन किया वो कैसे हुआ?
राइट।
मतलब मोडस ऑपरेंडी क्या था
देखिए, फाइनेंशियल का तो ये है कि आप आप सुना होगा या पढ़ा भी होगा या मैंने किताब में भी इसको मेंशन किया है कि ओपीएम का एक बड़ा अच्छा ओपीएम का एक अच्छा ट्रेड में ये डील करता था। इसके ट्रक चलते थे और अफीम का अफीम का तो एक that was one of the sources of his ill gotten wealth.
अफीम की?
Second thing is कि
और ये सब अवैध था?
ये सब थोड़ा अच्छा सारा पूरा कंप्लीट अवैध ही है, तो मतलब कोई ऐसा हाँ नहीं मतलब हाँ वो तो वो तो जनता सोच में लेते हैं, हाँ, लेकिन इसका तो वो था मतलब उस पर एक छोटा सा मामला दर्ज है, पता नहीं उसको इतने लंबे से इतने मतलब गहन तरीके से उसको इन्वेस्टिगेट किया जा रहा है कि नहीं किया जा रहा है।
नहीं नहीं, चूंकि राजस्थान में बहुत लिमिटेड दवाई के लिए भी है ना, तो उस पर भी कोई मामला चल रहा है क्या?
एक बहुत छोटा सा मामला वहाँ सिरसा में दर्ज है, एक ट्रक
तो आपकी किताब पढ़ के मुझे ये भी पता चला कि ये लंगर में, रोटियों में,
रोटियों में जो हाँ रोटियों में वो, वो उसका तो उसको फंकी बोलते हैं पंजाब में, आपने सुना होगा, जो रेसिड्यू होता है ओपीएम का, वो मिक्स करा करके आप एक रोटी खा लीजिए, पूरे दिन आप ट्रांस पे रहेंगे। आप आप जो मतलब आप जो कहेगा वो करेंगे आप। पंद्रह पंद्रह घंटे लोग काम करते थे फार्म पे।
बाप रे।
और बात रही पैसा और आने की, तो जिस तरह से देखिए एक आदमी को, आप बहुत सारे बाबाओं को यहाँ पे जानते हैं जो मेडिएटर बने हुए हैं सरकार के बीच में और कॉर्पोरेट हाउसेस के बीच में, वो जो काला और धन का चक्कर होता है ना वो, और जो डील्स होती हैं कराने के चक्कर में कई लोग आते थे कि भाई हमारा इतना रख करके इतना करा दो, क्योंकि संगत में पैसा दिया जाता था, लोग दस रुपये बीस रुपये देते थे।
हम्म, बिल्कुल।
मान लीजिए दस लाख रुपए हो गए, मेरा काला धन है, मैंने आपको पंद्रह लाख रुपए दिए, आपने दस लाख रुपये मुझे ये देखिए मैंने दायरे की तरफ से इनको ट्रस्ट दिया कि कोई रोजगार ये शुरू करें या कुछ करें, तो that was one of the this thing. बाकी जिसने बहुत लोगों को ड्यूप किया, इसने पूरी पूरे कई ऐसे लोगों को पूरे पूरी उनके घर के मतलब ये समझिए बर्तन भाड़े तब जमीन तो छोड़िए सब कुछ बिकवा दिया उनको, ये कह कर करके आप पैसा लगा दो हम आपको रिटर्न में देंगे। People are so blind.
तो ये सब। और उसके बाद पॉलिटिकल क्लाउड की बात है, पॉलिटिकल क्लाउड पे तो ये आप, आप सौरभ ये देखिए कि पॉलिटिकल क्लाउड क्या है कि जिस तरह से डेरा का फॉलोअर्स बढ़े उसने पॉलिटिकल पार्टीज में उसमें अपॉर्चुनिटी देखी कि भाई हमारी ये किस कुछ बेल्टों में इतना इन्फ्लुएंशियल है ये कि इसके इसके कहने से सत्ताईस अट्ठाईस असेंबली सीट का इन्फ्लुएंस होता है मुझे।
हम्म
और any political party, be it any political party, चाहे वो बीजेपी हो या कांग्रेस हो या रीजनल पार्टी हो, सब जाकर इसके दरबार में सर नवाते थे।
हम्म
अब एक बार आपको पॉलिटिकल पेट्रोनेज प्राप्त हो गया, मनी आपसे फ्लो कर ही रही है, और मीडिया अपना तो था ही, आप मीडिया का रोल तो डिनाई नहीं कर सकते कि जो मीडिया इसको दो हज़ार सत्रह में बैठ करके स्टूडियो से हर चीज़ें दिखा रहा था, वही मीडिया के कुछ लोग जो एंकर उसको दिखा रहे थे, उस तरह से बता रहे थे कि कितना गंदा आदमी था, क्या था, वही मीडिया के कुछ लोग बैठ करके उसके साथ में ऐसे इंटरव्यू कर रहे थे कि अगर मौका मिले तो उसके पैर छू लें।
हम्म ट्रू ट्रू। हम्म
मैं नाम नहीं लेना चाहता हूँ, सबने देखा है।
जी जी बिल्कुल।
और दो हज़ार दो में मैं कहता हूँ, मेरा जो कोर क्वेश्चन है सौरभ वो ये है कि दो हज़ार दो में एक ईमानदार जर्नलिस्ट मार दिया जाता है और सब जानते हैं, सिरसा में एक एक बच्चा जानता है कि हुआ है तो क्यों हुआ है।
हम्म
एज ए नेशनल मीडिया उसका लड़का स्ट्रगल कर रहा है, एज ए नेशनल मीडिया ये दो हज़ार दो के बियॉन्ड ही प्रेशर बनना शुरू क्यों नहीं हुआ? दो हज़ार सात के बाद भी हमारे करने के बाद भी प्रेशर नहीं बनना शुरू हुआ। कई जगह छपा, सीबीआई ने उसको इंट्रोगेट कर रही थी, लेकिन मीडिया ऐसे होल जानने के बाद में कि एक जर्नलिस्ट को मार दिया जाता है, उसका लड़का स्ट्रगल कर रहा है, दो हज़ार सात में भी खबरें छपती हैं, वो आता है स्टूडियो में, किसी का आता है, उसकी कंपनी में पैसा लगाता है, उसको आपने देखा bling Guru, M S G is back, जो तरह चलते हैं। आप उस मनोस्थिति से समझिए कि अगर मेरे मेरे पिताजी का कत्ल हो जाए मेरे सामने आठ बजे, और मैं उस न्याय की लड़ाई लड़ रहा हूँ, और मैं उस सामने उसको नाचते गाते देख रहा हूँ, और मैं देख रहा हूँ कि वही मीडिया उसके सामने उसके इर्द गिर्द घूम रहा है, तो अब मेरी मनुष्य से चाहिए मैं कितनी हिम्मत मुझे चाहिए उस सिस्टम से लड़ने के लिए।
ट्रू। हाँ, सिस्टम और इसके सिस्टम में दो तीन चीज़ें, दो तीन कोडवर्ड भी जो मुझे पता चले आपकी किताब से। पहला, जिसमें इसको सज़ा मिली साध्वियों के rape में, सैकड़ों का किया होगा ऐसे आरोप हैं, दो ने बयान दिए हैं और उसमें इसको सज़ा मिली बीस साल की।
जी बिल्कुल। जी राइट। आपको थोड़ा टोकूंगा सौरभ, मेरी जितने लोगों से बात हुई उसमें से मान के चलिए नब्बे प्रतिशत लोगों ने इस बात कही कि बारह साल, तेरह साल, चौदह साल इसके लिए कोई क्राइटेरिया नहीं था। उनका सबका कहना है कि he was, मतलब आज डिटेल ऐसे इतने हीनियस हैं कि अगर वो आप कहें कि मतलब मतलब ये so disturbing you know actually. आप जब उसको सोचते हैं इंटेंस में कि आप किसी के शरीर को बलात्कार तो कर रहे हैं, आप काट रहे हैं उसके शरीर को, दांत लगा रहे हैं उसके ऊपर, मतलब आप आप सोचिए ना कि आप किस तरह का, किस लेवल का ये विभत्स और क्रिमिनल था। ग्लैड कि he is behind the bar, और I am so sorry to say that कि we have played our role well, कम से कम कई लोगों के हम लोग कई लोगों के साथ हम जो है वो कर सकते, उनको बचा सकते थे या उनको इस ये चीज़ों से दूर रख सकते थे।
और अब भी अनुराग हम ये उम्मीद ही कर सकते हैं कि इस तरह के वीडियोस देख के, इस तरह की किताबें पढ़ के बहुत सारे लोग हैं जो अभी भी, चाहे वो gurmeet ram rahim हो, आसाराम हो, ये तो वो हैं जो फंदे में आ गए हैं।
राइट, अंधभक्ति है,
अंधभक्ति, हमारे बाबा जी ऐसे नहीं हैं, हमारे बाबा जी बहुत अच्छे।
अभी भी गाली मिल रही है, एक से एक सर्जन दे ही रहा है।
हाँ, तो आ, एक कोड वर्ड चलता था, माफ़ी मिल गई है क्या? तो वो जो लड़की है वो संतरी की ड्यूटी कर रही है gurmeet ram rahim की जो सो कॉल्ड गुफा है, अयाशियों का अड्डा, उसमें, और उससे बुजुर्ग साध्वियाँ पूछ रही तुमको माफ़ी मिल गई क्या?
राइट राइट, मिल गया क्या?
तो वो पूछ रही बच्ची इसका क्या मतलब होता है, लड़की पूछ रही, तो वो हंस रही हैं।
राइट,
और फिर गुरमीत उनका rape करता है और बोलता है मैंने तुम्हें माफ़ कर दिया, तुम्हारे सारे गुनाह माफ़ कर दिया,
माफ़ कर दिया। इसका रीज़न था, उसने बना के उसने जो प्रोजेक्शन दिया था वो ये दिया था कि he is the direct incarnation of God, और किसी के साथ में भी जब वो ये चीज़ करता है तो उसके जो पुराने सिन है, अब देखिए कि मतलब आप ये सोचिए कि उसके लॉजिक कि तुम टीवी देखती थी पहले, तुमने हो सकता है कभी कुछ खाया हो, कभी किसी लड़की से लड़के से कभी अफेयर चलता हो, तो अगर मैं तुम्हारे साथ ये कर दूंगा तो तुम्हारे जितने पुराने सिन हैं वो खत्म हो जाएंगे। मतलब आप लॉजिक तो लॉजिक वो पावर में इतना अंधा है कि वो क्या वो ये सोचा कि वो कुछ भी कह रहा है that is gospel truth, वो सच्चाई है। एक लड़की आई, उसके साथ इसने बलात्कार किया, वो पहुंचती है और वो कांप रही है डर से, रो रही है, और जो सेवादार हैं, महिला सेवादार हैं जो इस काम में उसके कॉम्प्लिसिट थे, जो भेजते थे, वो हंस रहे हैं उसके ऊपर। अच्छा, क्योंकि उसके साथ ऐसा हुआ है तो अपने घर वालों को भी नहीं बता पा रही है, क्योंकि घर वाले घर वाले कहते हैं अरे तुमने ही कुछ गलत किया होगा। कई ऐसे केसेस हुए जहाँ पे जो rape सर्वाइवर्स थे उन्होंने अपने घर वालों को बताया कि हमारे साथ ऐसा हुआ है, उन्होंने उसको कहा तुम चुप रहो, ये तुमने ये तुम्हारी वजह से ही हुआ होगा, या तो और या तो जो है अगर तुम सोशल सिस्टम में रहना चाहती हो तो तुम्हारी शादी करा देंगे, चुप रहो, तुम्हारा आगे तुम्हारा कुछ हो नहीं पाएगा। तो ये बातें बाहर निकली तो दो प्रेशर थे, या तो तुम तुम्हारी गलती से ये हुआ है और या तो तुम्हारे या तो चुप्पी साध जाओ।
या फिर चुप्पी साध जाओ। माफ़ी मिल गई के बाद दूसरा है तुम पर रहमत हो गई है।
राइट,
ये gurmeet ram rahim का कोडवर्ड था उन सारे नौजवान साधुओं के लिए जिनको वो नपुंसक बनाने का इरादा करता था। उनको झूठ बोल के कन्विंस करके gurmeet ram rahim के ही चलाए जा रहे अस्पतालों में भेजा जाता था, जहां पर उनके अंडकोश हटा दिए जाते थे, सर्जरी की जाती थी वो, और उसके लिए कोडवर्ड था।
सर्जरी
और जिनके साथ ऐसा होता था उनको ये नहीं बताया जाता था।
राइट
तो आप हंसराज से मिले, वो जो पूर्व साधु हैं जो संगीत सिखाते हैं,
right right right
बहुत तकलीफ दे रहा होगा, क्या था पूरा मतलब मिलना, जिनको नपुंसक बनाया गया, कोशिश की गई कि ये भी आत्मघाती दस्ते में शामिल हो जाएं, उन्होंने बड़ी हिम्मत की, परिवार वालों को बताया, वापस आए। वापस आना भी इतना आसान नहीं था।
नहीं, बहुत बहुत डिफिकल्ट था एक्चुअली। हंसराज की कहानी एक ऐसी कहानी है जो हमारे सोशल सिस्टम के ऊपर एक बहुत बड़ा तमाचा भी है। सौरभ देखिए, वो जब हंसराज के साथ ये हुआ, वो गा, अच्छा गाता था, उसके माँ बाप के पास में ये लोग गए उस गांव में, इसने कीर्तन वीर्तन किया, माँ बाप के ऊपर प्रेशर किया, माँ बाप ने उसको दे दिया कि जाओ भाई तुम रहो। वो एक लड़का जो फॉर्मेटिव ईयर्स में है वो चला जाता है, घूमता है मंडली टोली में, और वन फाइन डे उसको क्या करते हैं, जब कास्ट्रेट करते हैं, जब वो उठता है सुबह तो देखता है कि यार इसके साथ ये क्या हो गया, क्योंकि ब्लड भी नहीं रुक रहा है, पेन हो रहा है और हजारों बिच्छुओं का डंक।
हजारों बिच्छुओं का डंक, उसी के शब्दों में।
सुबह जब डेरे पहुंच रहा है तो देख रहा है कि पजामा पूरा खून से लथपथ है। सोच कोई घर में भी नहीं बता पा रहा है, और आपका हार्मोनल सिस्टम चेंज हो रहा है, आपके फेशियल हेयर जा रहे हैं, आपका ब्रेस्ट इनलार्जमेंट हो रहा है, आपकी वॉइस चेंजेस हो रहे हैं।
हम्म हम्म
और वो जब टूट करके अपने घर वालों को ये बताता है कि भाई ये हो गया, तो चलो माँ बाप तो माँ बाप हैं, वो तो खैर they went into a state of shock because किसी के सन के साथ ऐसा हो जाएगा। But society as a whole को ये समझना चाहिए कि क्या उस लड़के की बिना रजामंदी के ये साथ कर दिया गया, वो सोसाइटी मानना चाहता है, तो क्या हमारी और आपकी ये नैतिक जिम्मेदारी नहीं है? मीडिया की उस समय की नैतिक जिम्मेदारी नहीं थी कि इन पहलुओं को भी दिखाता। जब वो अपने गांव, जब वो पहुंचा है टोहना में, तो बताता है कि लोगों ने इससे बात करना छोड़ दिया, रिलेटिव्स ने कनेक्शन काट लिए, घर में बैठा है, बाहर निकलता है तो बच्चे उसको, आप समझते हैं, पत्थर फेंकते हैं, किस गलत नामों से बताते हैं।
पत्थर फेंकते हैं।
जब वो पाँच हज़ार छः हज़ार की नौकरी करने के स्कूल जाता है तो उसको बाहर निकाल देते हैं, आधा डेरे के डर से और आधा ये कि भाई you been castrated. आज वो डायर स्टेट्स में है। एक बार फ़ोन आया उसका मेरे पास में, देखिए ये सब पब्लिक चीज़ें हम पता नहीं, मैं हंसराज से इजाज़त लेनी चाहिए थी मुझे शेयर करने की, लेकिन मैं कहूँगा कि आज की डेट में वो कोई भी काम बेचारा चाहता है कि यार मेरे मैं संगीत सिखा के कुछ अपने हिसाब से कर लूँ, अपनी बना लूँ। तो क्या हमारी और आपकी जिम्मेदारी नहीं थी कि हम उस चीज़ को दिखाते कि यार ये सोशल एस्पेक्ट है, उसकी कोई गलती नहीं है, उसको आपको समाज को मेन स्ट्रीम में लाने की कोशिश करनी चाहिए। वो साध साध्वियाँ जो हैं, जो कुछ उन्होंने बाहर आई, आप उनको देखिए ना, वो भी अभी भी अभी भी उनको ये नहीं कहा जा रहा है। एक तबका है हमारे, आप जैसे लोग उनकी पीठ थपथपा रहे हैं, एक समाज का एक तबका खड़ा भी उनके साथ में, उनको बोलता ब्रेव हार्ट्स है, लेकिन समाज का कुछ एक तबका ये भी है तो वो उनको इसलिए दोषी मानता है कि तुमने इसके पूरे एम्पायर को गिरा दिया। वो ये नहीं समझ रहा है कि गुरमीत राम, हाँ, उनको दोषी मानता है कि इनकी वजह से इसका एम्पायर हो गया।
वो उनको दोषी मानता है,
जो उसके फॉलोअर्स हैं वो अभी भी गांव के कुछ तबकों में हैं, जिस गांव से वो लोग हैं वहां के भी हैं, तो वो they don't see eye to eye, वो उसको अभी भी नफरत की निगाहों से देखते हैं कि यार इसकी वजह से यार सब कुछ ठीक चल रहा था, बाबा तो हमारा ठीक था।
और कई ये भी कहते हैं कि ये साजिश है, ये झूठे इल्जाम हैं।
हाँ जी, झूठे इल्जाम। अब आप ये आप जिस मैं तो मेरे तो रोंगटे खड़े हो गए थे जब उसने बोला कि कि अभी भी कभी कभी ऐसा लगता है कि जैसे सौ बिच्छुओं का उठता हूँ तो पेन होता है मुझे। आप उसको विजुलाइज करिए अपने हिसाब से और या इंटेंसली फील करिए तो आपको कैसा लगेगा। So it's horrifying story it's day.
हंसराज तो कैस्ट्रेशन के बाद वापस आ गए अपने घर, बहुत हिम्मत करके उन्होंने अपने माता पिता को बताया, पर कई साधु वहीं बने रहे कैस्ट्रेशन के बाद, gurmeet ram rahim के लिए वफादार बने रहे और उनके आत्मघाती दस्ते का हिस्सा हो गए।
दस्ते में से जी।
ऐसे किसी साधु से मिले आप?
मैं एक साधु से मिला था जो बहुत कन्फ्रंट कर रहा था। हम लोग मिले थे फेवर कि हम लोग गुरमीत के,
अच्छा, आपने ऐसा बोला कि हम एक एक पॉजिटिव स्टोरी कर रहे हैं।
हाँ पॉजिटिव स्टोरी है।
हम्म
तो मैं तो वो तो वो उसको उसको he had no this thing हो गया हो गया, अब तो बाबा की ज़िंदगी के शरण में ही रहना है। और उनका जिस तरह से ब्रेन वॉश हुआ था, आपने देखा होगा, मैंने इसमें किया भी है कि एक बार मिलिट्री इंटेलिजेंस ने भी बाकायदा लेटर लिखा है, क्योंकि ट्रेनिंग जो दी गई थी वो कुछ एक्स मिलिट्री के लोग थे, कुछ एक्स आर्मी मैन थे जिन्होंने इनकी ट्रेनिंग दी थी। तो that training procedure was so rigorous actually and the brain washing was so rigorous कि मतलब उसमें से मेरे ख्याल से बहुत सारे साधु थे, अब तो बहुत सारे आ गए हैं सामने। वैसे दो सौ अभी कम से कम शायद दो सौ के लगभग लोगों ने,
दो सौ डिपोजिशन हुए हैं।
नहीं मतलब मेरे ख्याल से मेरी लास्ट संसार से बात है कि दो सौ तक नंबर पहुंच जाएगा, but it has crossed actually certain limit of, so eventually वो दो सौ तक आ जाना चाहिए, दो सौ ढाई सौ तक आ जाना चाहिए।
It will be a big case in that case.
हाँ, सो इतना आ जाना चाहिए बाय the time इस पे ऊपर फाइनल वर्डिक्ट आएगा, इतना तक नंबर पहुंच जाना चाहिए। वेरी कन्विंस्ड, क्योंकि अब लोग आ रहे हैं, अब लोग आ रहे हैं।
हाँ, अब हिम्मत आ गई ना सबके अंदर, मीडिया के अंदर भी वो सजा के बाद ही कि अच्छा अब सेफ है इसके बारे में कुछ भी बोलना।
हाँ, लेकिन मीडिया के अंदर भी हिम्मत आ गई है, आप सेफ, अब तो कुछ भी कह सकते हैं, अब तो कुछ भी कर सकते हैं। और तो आप भी देखिए ना कि आप ये आ, एक बड़ी रोचक बात है कि इतना आत्मघाती दस्ते दस्ते का जो इस्तेमाल किया जाता है बड़ा यूनिक तरीके से इसका यूज़ था। हंसराय ये छत्रपति वाले मामले में और रंजीत वाले मामले में जो एल जो लोग हैं इसके अंदर,
मर्डर हुए हैं जो एलेज।
मेरी अपनी जानकारी के हिसाब से they all are castrated, you know, उनका भी कास्ट्रेशन हो चुका है।
हाँ, आपने जिक्र भी किया है कि जो कथित तौर पे जिन लोगों के ऊपर ये आरोप लगा है, कोर्ट में मामला चल रहा है, जिन्होंने डेरे के पूर्व मैनेजर रंजीत सिंह का कत्ल किया और जो छत्रपति सिरसा के पत्रकार जो लगातार ram rahim के खिलाफ खबरें छाप रहे थे अपने इवनिंग अखबार पूरा सच में, और तो उसमें जो लोग डेरा के जो फॉलोअर इन्वॉल्व हैं वो वही लोग हैं जिनके अंडकोश निकाल दिए गए, जिनको कैस्ट्रेट किया गया, ब्रेन वॉश किया गया और, और तैयार किया गया।
हाँ, सो राइट, पूरा सच में तैयार किया गया,
चाहता क्या था ये आदमी? मतलब क्या ये आप ये कैस्ट्रेशन देखें, साध्वियां और गुफा देखें तो लगता है जैसे कोई मुगल बादशाह है, हरम है, औरतें आ रही जा रही हैं और उसकी रखवाली के लिए हिजड़े तैनात हैं।
राइट। ये पहली बार जैसे मतलब आज़ाद भारत के इतिहास में ख्याल से पहली बार इस ये चीज़ कभी सामने आई, जब दो हज़ार सात में हम लोग के सामने किसी ने बोला यार कास्ट्रेशन होता है, तो ईमानदारी से बताऊं मैंने मैंने तो पहले जाकर पहले ऑक्सफोर्ड डिक्शनरी खोली, मैंने कहा जानना, मैं कोई जो मैं समझ रहा हूँ क्या वही सही समझ रहा हूँ मैं, तो मैंने <laughs> तो देखा मैं चले यार ऐसे क्यों कर रहा है यार, कर क्यों रहा है, इसका इसका लॉजिक क्या है?
ये कैस्ट्रेशन का वही मतलब है।
इधर he is like of some different sexual orientation and all, लेकिन वो तो साधुओं के साथ कर ही रहा है। तब ये तब ये थ्योरी सामने आई कि इतना कोर ग्रुप बना जाता था कि मतलब अगर इसके पास कोई पहुंचे तो वो किसी लेवल, मतलब वो जान देने तैयार। आपने देखा दो लोगों ने गोली मार ली खाली क्योंकि प्रेशर बनाना था इनको कोर्ट में ना लाया जाए। और जो एक साइक होती है ना कि जब आप पावर में इतने लेवल तक घुस चुके हो और हजारों लोग आपको चैंट कर रहे हैं, सब कुछ करने के बाद भी आपके साथ कुछ नहीं हो रहा, वहां पे आदमी नॉर्मल सेंसेस से बहुत ऊपर चला जाता है। उसको लगता है कि यार जो को मैं सोच रहा हूं अपने बारे में कि rather I am incarnation of God, क्या मैं वैसा हो गया हूं क्या? आपने ओशो की अभी हाल फिलहाल में documentary देखी, तो अगर आप उसको और इससे पैरेलल ड्रॉ करें कि वो एक पूरा शहर बना रहा था अपना, उसका आइडिया भी था कि वो पूरा शहर बना रहा था।
That documentary wild wild thing,
और सिरसा में भी देख लीजिए, सिरसा पूरा शहर ऑलमोस्ट उसके कब्जे में था, धीरे धीरे वो सिरसा में बढ़ता ही चला रहा था। तो पैरेलल सरकार बनाना और अपने पैरेलल डिक्टेट होना और क्या कहते हैं अपनी करेंसी होना, अपने साबुन सोप सब कुछ अपना होना, तो आइडिया यह था कि wanted to build his own empire where he is cozy and safe, और बाहर से क्योंकि पॉलिटिकल पैटर्नेज है, बढ़ता है बढ़ता है,
और वो एम्पायर जितना बढ़ता जाए बढ़ता जाए। ये तो gurmeet ram rahim की बात हो गई। अनुराग, मेरा आखिरी सवाल ये है कि ऐसे बाबा, ये मतलब हम मीडिया को भी दोष दे सकते हैं, हम सरकार को भी दे सकते हैं और हम गुरमीत जैसे बाबाओं को भी, पर अंततः बात समाज पे आती है कि गड़बड़ कहाँ है, क्यों ऐसे बाबा बढ़ते जा रहे हैं, फलते फूलते जा रहे हैं, डेरे पे डेरे, और ऐसी अंधश्रद्धा, मरने मारने के लिए लोग तैयार।
राइट। देखिए पहला जो रीज़न मुझे बहुत लॉजिक मतलब लॉजिकल लगता है जो मेरे अपने हिसाब से, वो ये है कि आपकी कहीं सुनवाई नहीं हो रही है और आपको एक ऐसा व्यक्ति मिलता है जो बहुत इन्फ्लुएंशियल है, जिसकी सब सुन रहे हैं, आप उससे कोजी अप करने की कोशिश करते हो, क्योंकि ये एक ये एक बहुत इंपॉर्टेंट फैक्टर जहाँ पे कई लोग इसके पास जुड़े कि यार मेरी कोई नहीं सुन रहा है यार, अब मैं जाता हूँ इसके पास में हजारों फॉलोवर हैं, किसी को हाँ हाँ तो मैं किसी को इसको फ़ोन करा देगा तो हो जाएगा।
मैं गरीब हूँ, मेरी ज़मीन ज़मीन नहीं है, ये नहीं वो नहीं,
मेरे पास यार एक बीघा दो बीघा ज़मीन है, किसी दबंग ने मेरी कब्जा कर ली, मैं इसके पास जाऊंगा ये करा देगा खाली, उसमें चाहे वो एक बीघा ले भी ले तो कोई फ़र्क नहीं पड़ रहा उसको, अंटा तो लेगा ही वो। दूसरा सिस्टम ये है कि everybody wants to be close to power. हर आदमी में आप देखिए कि आज के ये शौक था ना, नेता बहुत टॉप का नेता तो पीछे जर्नलिस्ट खड़े होकर फोटो खिंचा रहा है, ये कभी ट्रेंड मैंने तो अपनी ज़िंदगी में नेवर, हाँ वो तो हमने कभी देखा नहीं था, तो ये भी एक ट्रेंड है।
नेताओं के साथ सेल्फी ली जा रही है।
तो everybody wants to cozy up with the power, right, ये एक, एक बड़ा फैक्टर है। दूसरा जो सोसाइटल एस्पेक्ट है कि जहाँ पे ये हुआ इस इस पर्टिकुलर मामले में या कुछ और मामलों में भी, कि एक एक आदमी जो करने कराने के लिए कुछ भी नहीं है। जब इस सिस्टम में जाता है तो उसको कुछ करने को मिल जाता है, चाहे वो उसका पूरा स्क्वीज कर लें उसके रिसोर्सेज भी। इस मामले में ज़मीन मिल रही थी, वो कर रहा था, खेती करते थे, प्रोड्यूस करते थे, थोड़ा अपना रखते थे, थोड़ा डेरे को देते थे। तीसरा एस्पेक्ट इस केस में जो बहुत इंपॉर्टेंट है वो है कि जो कास्ट का डीप डिवाइड है वो बिल्कुल इसके फेवर में काम करता है।
हम्म
और इस बात को इस बात को समझने की जरूरत है कि कई लोग जो फार्म फार्म लेबरर थे वो मारे जाते थे, पीटे जाते थे, उनको उनका ड्यू नहीं मिलता था। तो आप
खासतौर पर पंजाब के मालवा वाले इलाके में।
आप आप क्या चाहेंगे ऐसी स्थिति में? आप क्या चाहेंगे यार एक दमा मेरे साथ भी कोई होता यार तो मैं उसको समझ लेता यार। जनरल साइक लोगों की होती है यार, कोई कोई सुनना, कोई थाने वाले थाने में तो कोई सुनने वाला नहीं है, थाने के पास वो गरीब जा रहा है तो उसकी सुनने का क्यों सुनेगा, उसके पास देने के लिए कुछ नहीं है।
ट्रू।
तो वो कहेगा यार ऐसा एक्स्ट्रा कॉन्स्टिट्यूशनल पावर हो किसी के पास में जो नियम कानून को रखा किनारे रख करके एक बात करे और उसकी बात सुनने के लिए अगला तैयार हो जाए। And there from there the system start. एक आप छोटा सा काम करा करके आप जिंदगी भर के लिए उसकी गुलामी फंस जाते, तो फिर आपको अच्छा बुरा आपको दिखना बंद हो जाता है।
एक लेयर पे ये भी वो मतलब जो एक अच्छाई कि नशा नहीं करना है, ये नहीं, मतलब उनके समर्थक जो तर्क देते हैं कि बाबा जी तो ऐसा कर ही नहीं सकते, क्यों नहीं कर सकते?
ये हाँ।
बोले वो तो वैश्याओं का विवाह करवाते थे, अगर वो सेक्सुअल प्रेडेटर होते तो वो ऐसा क्यों करते? या वो तो ये जो नशा लॉबी है ना, क्योंकि उन्होंने नशा लॉबी का काम बंद करवा दिया इसलिए उसने साजिश,
राइट, और अपने ही डेरे में वो ओपियम और चीज़ों की रोटियां बना बना कर बेचते थे।
अपने डेरे में नशा बेच रहे हैं और उनसे कह रहे हैं कि
मतलब लेना करना भी है तो मेरा लोकल प्रोडक्ट लो।
लोकल प्रोडक्ट। एक ये बाबाओं में ये प्रवृत्ति भी बहुत दिखने लगी है कि वो बिजनेसमैन भी होते जा रहे हैं। आसाराम के मामले में हमने देखा कि वो अपने प्रोडक्ट बना रहे हैं,
राइट राइट। आप नेशनलिज्म का ठप्पा लगा करके कुछ भी बेचिए, आज की डेट में सब कुछ बिक रहा है। चाहे आपके सारे प्रोडक्ट में आधे से सेवेंटी परसेंट फ्लॉड हो, लेकिन आप खाली बता दीजिए कि देश हित में आप ये बेच रहे हैं तो पब्लिक भाग करके ले रही है। That is jingoism, that is selling nationalism. पूरा कमर्शियल है ये। ये ऐसे हैं कि ये ये, ये बेसिकली ऐसे हैं कि इनको तो बड़े बड़े जो स्टैनफोर्ड हैं वहाँ पे तो उनको लेक्चर देने चाहिए कि यार किस तरह से एक प्रोडक्ट को किसी चीज़ के ना होते हुए कैसे बेचा जाए।
धार्मिकता और उन सब का घालमेल कर दिया है। How to build a brand around myth making and the amalgamation of spirituality and
myth making. देखिए जिस समय देश का जो नैरेटिव चल रहा होता है ना उस मौजूदा स्थिति में उसको आप टैप कर लें, उसके साथ अलाइन कर जाएं, you will be successful. आपके कुछ जर्नलिस्ट ऐसे हैं जो अभी अलाइन कर रहे हैं यहाँ पे, अगर सरकार माननीय मान दो हज़ार उन्नीस में बदलती है तो आपको वहाँ पे भी अलाइन करते दिखेंगे। तो कोजिंग अब नज़दीक रहेंगे।
जो भी नृप होगा उसके साथ नजदीकी होगी।
मेरे प्यारे देशवासियों, मोक्ष की तलाश में इतना परेशान ना हो जाओ कि किसी मेरी आपकी तरह हाड़ मांस में जीवित इंसान को ईश्वर मानने लगो और अपनी वफादारियां अपने इस चुने हुए ईश्वर के प्रति क्या ऐसे जाहिर करोगे कि मेरे बाबा जी ने ये अगरबत्ती बनाई तो अगर मैं अगरबत्ती खरीद रहा हूं तो मैं मोक्ष की तरफ बढ़ रहा हूं, क्योंकि ये बाबा जी की बनाई उसमें है और बाबा जी की सारी लीलाएं स्वीकार हैं।
बाबा जी की
बाबा जी नाचें, बाबा जी ठहाका लगाएं, कमाल है। अगर ईश्वर जैसी कोई चीज़ है तो वो सिर्फ तुम्हारे और ईश्वर के बीच की चीज़ है, तुम्हारी अपनी अनुभूति की चीज़ है। जैसा मेरे साथी गजेंद्र सिंह कहते हैं कि अगर मैं धार्मिक हूँ तो मैं चाहूँगा कि मेरे पड़ोसी को पता भी ना चले कि मेरा धर्म क्या है। ये इतनी व्यक्तिगत चीज़ है, ये आपको ताकत देती है।
व्यक्तिगत चीज है, बिल्कुल बिल्कुल टोटली
और क्या ताकत देती है इस पर भी बात कर लें। ये आपको बेहतर इंसान बनने की ताकत देती है।
बनने की।
और बेहतर इंसान वो नहीं है जो मेरे धर्म के बारे में तूने ऐसे कैसे बोला, मैं तेरा मुंह तोड़ दूंगा, वो नहीं है बेहतर इंसान। बेहतर इंसान वो है जिसके अंदर दया और करुणा हो।
Right
करुणा सभी धर्मों का सार है। मैं बार बार कहता हूं क्योंकि बार बार कहे जाने की ज़रूरत है। तो अगर आप धार्मिक हैं तो इन मूल्यों के प्रति वफादार रहिए। किसी इंसान, किसी किताब से ये ज़्यादा ज़रूरी है, है ना।
right, very true.
और आसपास देखिए, बहुत सारे बाबा हैं जो gurmeet ram rahim के पतन के बाद भी पनप रहे हैं, मजबूत हो रहे हैं। ज़रा उनको भी अपने संशय के दायरे में लेकर आइए। प्रश्नाकुलता बचाए रखिए, सवाल पूछने की जिद बनाए रखिए, क्योंकि यही इस लोकतंत्र को जिंदा भी रखेगी और मजबूत भी करेगी। और हम ऐसे ही लेखकों से सवाल पूछते रहेंगे आपके हिस्से के, और आपको नई नई किताबों से, ज़रूरी किताबों से वाकिफ़ करवाते रहेंगे। बहुत शुक्रिया आपका अनुराग, दो चीज़ों के लिए।
Thank you so much Saurabh, बहुत बहुत धन्यवाद आपका, बहुत अच्छा।
एक तो आपने, आप एक दशक से इन्वेस्टिगेशन कर रहे हैं, आपके परिवार को तकलीफ झेलनी पड़ी, आप सिक्योरिटी, इंटेलिजेंस, इंपोर्ट और सारी चीज़ें। और दूसरी ज़रूरी चीज़ कि इन सब के बावजूद आपने इन्वेस्टिगेशन भी की और किताब की शक्ल में इसको कलमबद्ध भी किया। और मैं जो चीज़ इंटरव्यूज़ पहले कह रहा था, आपसे चाहूँगा कि जब इसका अगला एडिशन आए तो फिल्म बनाकर जो गुरमीत ram rahim ने अपने कल्ट को और बढ़ाया और नेशनल मीडिया में जगह पाई।
Thank you so much ji. Right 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 right
मतलब कई मैंने पत्रकारों से बात की तो बोले यार हमें पता है ये फ्रॉड है, बोले ये अजूबा है, ये कर रहा है।
हम्म,
और मैं खुद इसकी एक फिल्म का, तब मैं आज तक के लिए रिव्यू लिखता था वेब के लिए, और मैं एक फिल्म देखने गया क्योंकि दावे हो रहे थे कि इसकी फिल्म ने सौ करोड़ कमा लिए, डेढ़ सौ करोड़ कमा।
अच्छा,
मैंने कहा यार ऐसे कैसे, और ये क्या ही फिनोमिना है कि एक आदमी है और वो गा रहा है, बेसुरा गा रहा है, कुछ कुछ स्टंट कर रहा है, और क्या देखने आया, तो टू अंडरस्टैंड that psyche.
Right
और मैं यहीं नोएडा में गया तो मेरे अलावा वहां सारे भक्त थे और एक पूरा सिस्टम था, उनको बसों में बिठा के लाया जाता था, बाहर एक इन्फ्लुएंशियल भक्त उनको टिकट बांटता था, उनको लगता था गुरु प्रसाद।
राइट टिकट था और टिकट के अलग अलग रेट्स होते थे एक्चुअली।
हाँ
टिकट की नीलामी होती थी, जो सबसे करीब जब वो आपको सौरभ जो आप एंड करने जा रहे हैं, तो जो बहुत खास आदमी होता था, जैसे स्क्रीनिंग होती थी उसी के थिएटर में, तो बताया जाता कि आज बाबा खुदा करके पिक्चर देखेगा पहला से, तो लोग जो आगे बाबा के बगल अगल बगल बैठेंगे वो पंद्रह पंद्रह बीस बीस लाख के टिकट लेते थे उसके, फिर पीछे वाला कम लाख का लेगा, फिर पीछे बैठे, तो मतलब हजार वालों की तो खैर पहली प्री, प्री, जब प्रीमियर होता था तो हजार वालों का तो कोई ना मतलब एंट्री नहीं होती उसके अंदर।
हाँ, नहीं नहीं, मैं तो आम जनता के साथ, मैं आम आदमी हूँ, देखने गया और वो इतने भक्ति भाव से देख रहे हैं।
<laughs>
और मुझे लगता है कि gurmeet ram rahim का वो कल्ट बिल्ड होने में आखिरी की जो तीन चार सालों में वो कि आप देख रहे हो कि आप जिसको पूछते हो वो ईश्वर की तरह वो जंप मार रहा है वो, और फिर आप जो नेशनलिज्म की बात कर रहे हैं, जो उसकी बाद की फिल्में आई, हिंद को पाक, पाक को हिंद का जवाब, नापाक पाक को हिंद का जवाब, तो धर्म के साथ वो उसको भी ले आए कि देखो बाबा पाकिस्तान से ही बदला ले रहा है टीवी स्क्रीन पर, और इससे भी मजबूती आई, तो वो भी इस किताब में आना चाहिए।
तीन चार साल बहुत इंपॉर्टेंट होता था। राइट राइट, उसको भी ले आया। हाँ राइट राइट, नहीं definitely, I I definitely keep this in mind.
आप देख रहे हैं the Lallantop dot com, जो सिनेमा, साहित्य, सियासत, वो सारी ज़रूरी चीज़ें हैं जो हमारी आपकी ज़िंदगी को तय करने में अपना अपना रोल अदा कर रही हैं। सोशल मीडिया भी उनमें से एक है। उन सब के बारे में लगातार बात करता रहता है। अगर आपको हमारी ये पेशकश पसंद आई तो इसको शेयर करिए, इस वीडियो को कमेंट बॉक्स में अपनी राय से भी ज़रूर अवगत करवाइए। बताइए मुझे कि gurmeet ram rahim जैसे लोग क्यों पनपते हैं, उन्हें कहाँ से ताकत मिलती है, और आपके हिसाब से और कौन कौन से ऐसे कथित संत हैं जिनकी जांच होनी चाहिए। अगर आप YouTube पे ये वीडियो देख रहे हैं तो The Lallantop के YouTube channel को सब्सक्राइब करना ना भूलें और बेल आइकन भी ज़रूर प्रेस कर दें ताकि जब भी इस तरह के वीडियोस अपलोड हों आपको फ़ौरन से खबर हो जाए। किताब के बारे में एक बार फिर से जानकारी दोहरा देता हूँ। ये किताब जिसका शीर्षक है Dera Sacha Sauda and Gurmeet Ram Rahim a decade long investigation, इसे Anurag Tripathi ने लिखा है और पेंगुइन ने छापा है। शुक्रिया।